हेलो स्टूडेंट्स, हमें exampur कलम से क्रांति और मैं प्रीति आपका अपने परिवार exampur में स्वागत करती हूँ। बिल्कुल आ जाइए सब लोग, क्लास स्टार्ट हो चुकी है। ठीक है, अच्छा क्लास एक घंटे करने की कृपा करें। बिल्कुल भाई एक घंटे क्लास करने की कृपा करेंगे, ऐसी नहीं है। तो यहाँ पे देखो क्या करते हैं, तो यहाँ पे आज होगा आपका कीबोर्ड वाला सेशन, क्योंकि कुछ फंक्शंस की हैं जो मैंने आपको बताई नहीं थी, तो वो फंक्शन की के साथ ही आज मैं ये वाला टॉपिक लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए। तो क्या है ये कीबोर्ड, हम पढ़ेंगे आज कीबोर्ड। कीबोर्ड क्या है, तो सबसे पहले आप बताइए कीबोर्ड इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है। अगर मैं बात करती हूँ कीबोर्ड की, ठीक है, अगर मैं बात करती हूँ कीबोर्ड की, तो कीबोर्ड कैसा है आपका, इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है। एक बार जल्दी से क्लास को शेयर कर देना आप सभी। बिल्कुल क्लास हो चुकी है, थोड़ा सा टाइमिंग लेट हो गई थी, बट क्लास बिल्कुल अपने टाइम से थोड़ी सी देरी के साथ क्लास शुरू हो गई है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं किसकी, कीबोर्ड की बात की जाती है। बिल्कुल भाई जल्दी से शेयर कर दो क्लास को, है ना। हाँ, क्लास को एकदम से शेयर कर दो जल्दी से, आज बिल्कुल एक रिकॉर्ड टूटना चाहिए। तो यहाँ पे देखो कीबोर्ड की बात करते हैं, तो मैंने पूछा क्या है आपसे कि कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है। सबसे पहले तो आपको आंसर ये करना है कि कीबोर्ड कौन सी डिवाइस हो जाएगी, इनपुट या आउटपुट। इनपुट इनपुट इनपुट, बिल्कुल सही, कीबोर्ड आपकी एक इनपुट डिवाइस है, ये तो बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे देखो चीजें समझने वाली, कीबोर्ड को अगर मैं डिजाइन करूँ, ठीक है, तो कीबोर्ड कुछ कुछ इस तरीके का होता है। यहाँ पे कीबोर्ड है नहीं, नहीं तो मैं आपको प्रेजेंट करती। तो बिल्कुल कीबोर्ड कैसा होता है, अच्छा कीबोर्ड है यहाँ पे, रुक जाओ अभी मैं दिखाती हूँ, एक मिनट रुकना, ठीक है। देखो कीबोर्ड कैसा होता है आपका, तो बिल्कुल कीबोर्ड की अगर बात की जाए तो कीबोर्ड होता है कुछ इस प्रकार का। तो यहाँ पे देखो अगर आपको दिख जाए, मैम थोड़ा जूम हो सकता है, चलो ऐसे देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कीबोर्ड होता है इस तरीके का, ये सबको पता है। यहाँ पे सबसे ऊपर होती है इनकी फंक्शंस की। अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे होता है एक एस्केप वाला बटन, ई एस सी, जिसको बोला जाता है एस्केप। अगर आपकी स्क्रीन हैंग हो गई है, रुक गई है, अटक गई है और आपको बाहर आना है, तो आप एस्केप वाला दबा दोगे तो बिल्कुल आपकी स्क्रीन बाहर चली जाएगी। तो कल कहाँ थे, कल की बात बाद में करते हैं, अभी पहले क्लास स्टार्ट हो चुकी है भाई। तो यहाँ पे देखो एस्केप के बाद ये सारे फंक्शंस की है यहाँ तक एफ ट्वेल्व तक, ठीक है। तो ऊपर आपकी एफ वन से लेकर एफ टू, इसी के बारे में हम आज बात करेंगे, एफ ट्वेल्व तक। तो टोटल कितनी फंक्शन की होती हैं, तो टोटल आपकी बारह फंक्शन की होती हैं कीबोर्ड के अंदर, जो कि आप ऊपर देखोगे तो ये हो गई F one, F two, F three से लेकर पूरी एफ ट्वेल्व तक, ठीक है। बाद में अगर मैं बात करती हूँ ये वाला पोर्शन, इधर वाला पोर्शन क्या हो जाता है आपका, तो यहाँ पे आपका देखो जहां सॉरी जहां टैब लिखा हुआ है, जहां कैप्स लॉक है, वन टू थ्री फोर होता है, ए बी सी डी होता है, स्पेस बार होता है। तो इधर वाले पोर्शन को बोला जाता है अल्फा न्यूमरिक। इधर वाले पोर्शन को क्या बोला जाता है, तो इसको बोला जाता है आपका, एक मिनट, इधर वाले पोर्शन को बोला जाता है अल्फा न्यूमरिक, ठीक है, क्या बोला जाएगा? तो अल्फा, अल्फा न्यूमरिक बोला जाता है इस वाले पार्ट को, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अल्फाबेट भी ए बी सी डी भी है और नंबर भी है वन टू थ्री फोर भी है। यहाँ पे देखो, चलो आगे बात करते हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, तो अगर आप गेम खेलते हो, ज्यादातर तो वहीं पे इस्तेमाल होता है, तो गेम खेलने के लिए जो बटन दे रखा है आपको, ऊपर एरो, साइड में एरो और नीचे एरो, तो ये जो चाहे आप एरो वाले बटन की बात कर लीजिए, ठीक है, चाहे यहाँ पे जो आपको बटन दे रखे हैं ऊपर की side, insert, home, page up, delete, end और पेज ऑन, तो ये सो जो बटन होते हैं ये सारे, मतलब अगर मैं इस वाले पोर्शन की बात करूं तो इस वाले पोर्शन को क्या बोला जाता है, तो इस वाले पोर्शन को हम बोलते हैं स्पेशल, स्पेशल, ठीक है, इनको बोलते हैं फंक्शन की हो जाती है ये फंक्शन की, फंक्शन कीज, और इनको बोलते हैं हम स्पेशल कीज, ठीक है। अब आता है ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन कौन सा होता है, जहां पे नंबर होते हैं one two three four five six और सबसे ऊपर नंबर लॉक होता है। यहाँ पे लिखा होता है नंबर लॉक, भाई नंबर लॉक कर दोगे तो इनमें से कोई सा भी बटन काम नहीं करेगा। बाकी यहाँ पे नंबर होते हैं क्या, तो एक दो तीन चार पांच सारे यहाँ पे नंबर होते हैं, ठीक है। तो इनको बोलते हैं हम न्यूमरिक की, इनको बोला जाता है क्या, नंबर बोल लो या न्यूमरिक की बोल लो, ठीक है। और ये जो मैंने आपको बताया एस्केप से लेके एफ ट्वेल्व तक, तो इनको हम बोलते हैं कौन से, तो इनको बोला जाता है फंक्शन की, ठीक है, इनको बोला जाता है कौन सा, तो इनको बोलते हैं हम फंक्शन की। चलो आया समझ में। और इसी के ऊपर हमारी आज की क्लास घूमेगी, जो जो चीजें, जो जो क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं आपके कीबोर्ड के ऊपर, वो चीज हम लेकर चलेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल समझ में आ गया, बिल्कुल। अच्छा चलो आंसर आने भी स्टार्ट हो गए। एफ फोर एक्सप्लोरर के लिए होता है, एफ थ्री सर्च की के लिए होता है। चलो बाकी सारा पढ़ेंगे। हाँ बिल्कुल दिनेश कुमार जी, ठीक है। तो क्या करना है, आप क्लास को एक बार लाइक कर दो और शेयर तो बिल्कुल शेयर करो भाई जल्दी से। तो यहाँ पे चीजें समझ में आ गई। कीबोर्ड ये सबसे ऊपर फंक्शन की, इधर की साइड मतलब आपके बाएं साइड आ जाएगी अल्फा न्यूमरिक की, बीच में आएगी स्पेशल की और दाईं साइड आएगी आपकी नंबर वाली की या फिर न्यूमरिक की, ठीक है। चलो तो कीबोर्ड वाला काम हो गया। आगे देखो इसके अंदर आपको समझ में आ गया। तो अगर सिंपल सिंपल क्वेश्चन ये आता है कि कीबोर्ड को कितने भागों में बांटा गया है, कीबोर्ड को कितने भागों में बांटा गया है, तो आंसर क्या आएगा आपका, एक ये रहा अल्फा न्यूमरिक, एक ये रहा फंक्शन की, दो हो गए, तीसरा न्यूमरिक की और चौथा स्पेशल की। तो चार भागों में आपके कीबोर्ड को बांटा गया है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ही नहीं लेना, इसको जल्दी से बनाना भी है, ठीक है। क्लासेस डिस्टर्ब चल रही हैं मैम, बफरिंग हो रही है, एक बार पेज को रिफ्रेश कर लेना, क्लासेस यहाँ से तो बिल्कुल सही चल रही है। चलो तो स्टार्ट करते हैं एक एक करके।
हाँ बिल्कुल समझ में आ रहा है ना। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं एक एक करके क्या, तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं आपका सिंबल्स कहाँ पे आते हैं, तो बेटा सिंबल भी आपके अल्फा न्यूमरिक की के अंदर ही आएँगे। तो सिंबल देखो क्वेश्चन पूछ सकता है, बहुत अच्छी चीज पूछी। तो अगर सिंबल्स की बात की जाए, शिफ्ट हो गया, कंट्रोल हो गया, ये सारी चीजें आती हैं अल्फा न्यूमरिक की के अंदर। एस्केप फंक्शन की के अंदर आता है, डिलीट होम बटन स्पेशल की के अंदर आता है, एरो स्पेशल की के अंदर आता है, और नंबर लॉक या फिर नंबर, ये नंबर की के अंदर आते हैं। क्लियर है? ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है यहाँ पे। चलो आगे देखो, यहाँ पे बात क्या करते हैं, तो यहाँ पे आप बात करते हैं फंक्शन की की। तो अगर मैं एक एक करके सारे फंक्शन की को डिफाइन करूं तो यहाँ पे फटाफट से लिखना है और इसी क्लास में सारी फंक्शन की आपको याद भी करनी है, ठीक है। तो आज हमारा क्या मोटिव है, तो आज हमारा मोटिव ये है कि हम सारे फंक्शन की को इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। इस्तेमाल तो करेंगे, याद भी करेंगे साथ में। तो यहाँ पे स्टार्ट कर देते हैं हम एफ वन से। तो पहले आती है कौन सी फंक्शन की, तो हम करेंगे एफ वन से शुरुआत, ठीक है। जल्दी से आंसर करना है आपको, जिनको पता है जल्दी से आंसर कीजिए। एफ वन का काम क्या हो जाता है? ओके, क्लास बहुत मुश्किल से मिली दीपेंद्र राठौड़ जी। तो भाई क्लास का देखो टाइमिंग, बिल्कुल क्लास कितने बजे से लाइव होती है, तो ढाई बजे क्लास लाइव हो जाती है। आज थोड़ी सी लेट हो गई, ठीक है, कुछ इश्यूज के कारण हो गई। तो यहाँ पे ढाई बजे पर करेक्ट स्टार्ट हो जाती है, ढाई बजे से ही आपको क्लास के अंदर आ जाना है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, अगर एफ वन की मैं बात करती हूँ तो एफ वन होती है हेल्प की या मदद के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो आपका एफ वन फंक्शन वन, ये बटन दबाते के साथ ही आप मदद की गुहार लगा सकते हो। कोई पेज आपको नहीं मिल रहा, कहीं आप गलत पेज पे चले गए, अब क्या करें, तो वहां पे अगर किसी हेल्प की जरूरत चाहिए तो वहां पे एफ वन दबा सकते हो। एफ वन बराबर होगा आपका हेल्प की। क्लियर है? बिल्कुल। अब यहाँ पे देखो क्या होगा, बिल्कुल नोट्स के तरीके से बता रही हूँ। पहले आप कीबोर्ड बनाओ, कीबोर्ड की जो चीजें बताई है वो चीज बना के डिस्क्राइब करनी है, फिर आप एक एक करके ये चीजें बनाओगे, ठीक है। तो एफ वन हो गया। अब यहाँ पे बात करते हैं हम एफ टू की। तो एफ टू कौन सी की हो जाएगी, अब बात करते हैं एफ टू की। अगर आप एफ टू या फंक्शन की दूसरी की प्रेस करोगे तो क्या खुल के आएगा, तो अगर आप एफ टू को दबाते हो तो बिल्कुल आप किसी भी फोल्डर का नाम बदल सकते हो, किसी भी फोल्डर का नाम रीनेम कर सकते हो, ठीक है। फोल्डर के नाम को, फोल्डर के नाम को, नाम को बदला जा सकता है, फोल्डर के नाम को बदला जा सकता है। साथ के साथ नोट्स बनाना, स्क्रीनशॉट लेके सोचो नोट्स बाद में बन जाए तो बिल्कुल जो बनाते हैं वो ले सकते हैं, बट जिनको पता है कि भाई ले तो लेंगे बट वो रखा ही रह जाएगा, तो वो नोट्स साथ के साथ बनाइए, ठीक है। तो फंक्शन दूसरी की का मतलब क्या हो जाएगा, बिल्कुल फाइल को चेंज करना या फाइल जो भी आपके फाइल फोल्डर के नाम को बदला जा सकता है। सपोज मैंने फाइल गलती से सेव कर दी, जल्दबाजी में मैंने फाइल बनाई, ठीक है, मुझे पता है लाइट जाने वाली है, मेरी तो फाइल खराब हो जाएगी क्योंकि रैम में है, रैम है वोलेटाइल, लाइट चली जाएगी तो डाटा भी चला जाएगा। तो यहाँ पे मैंने जल्दी से ई से सेव कर दी, पर मेरे को ई से सेव नहीं करनी थी, मेरे को तो लिखना था इंपॉर्टेंट, मैं तो लिखना चाहती थी उस फाइल का नाम इंपॉर्टेंट, पर गलती से मैंने जल्दी के कारण सिर्फ ई लिख दिया, है ना। तो यहाँ पे मैं F2 दबाऊंगी तो उस फाइल का नाम मैं रीनेम कर सकती हूँ। रीनेम का मतलब उस फाइल का नाम बदला जा सकता है, ठीक है। तो F1 हो गई मदद के लिए, F2 हो गई रीनेम के लिए। अब हम बात करते हैं किसकी, F3 की। दिख रहा है मैम ये वाला मार्कर? अच्छा चलो अब हम बात किसकी करते हैं, तो अब हम बात करते हैं F3 की, ठीक है। तो F3 कौन सा हो जाएगा, F3 function three, function four और फंक्शन 5। चलो तो F3 की बात करते हैं। F3 बताना है आपको जल्दी से क्या होगा इसका, फिर अभी जस्ट यहीं के यहीं आपको याद करनी है चीजें। क्लास नहीं मिलती, मुश्किल से मिलती है। चलो भाई मैं देखती हूँ ऐसा क्यों हो रहा है, है ना, कौन सा वायरस घुसने की कोशिश कर रहा है हमारे कंप्यूटर के बीच में। तो यहाँ पे देखो F3 की बात की जाए तो बिल्कुल सर्चिंग का काम होता है, खोजने का काम होता है। तो F3 for searching, ठीक है, सर्चिंग के काम आती है, सर्चिंग या फिर आप लिख दो खोजने के। भाई हिंदी में लिखोगे तो टिपिकल हिंदी हो जाएगी खोजने के काम। आपने देखा होगा जब लैपटॉप या कंप्यूटर चलाया जाता है तो यहाँ पे सबसे नीचे ऐसे करके एक बार आता है स्टेटस बार पे, ये वाला है ना, जो भी फाइल आपको नहीं मिल रही यहाँ पे लिखो वो मिल जाएगी। तो सेम अगर आपको कोई फाइल ढूंढनी है, फाइल नहीं मिल रही, कैसे आए क्या हो, तो उसके लिए आप डायरेक्ट F3 भी काम कर सकते हो। F3 का मतलब क्या होगा, खोजना या चीजों को ढूंढना, ठीक है, बिल्कुल। अच्छा ब्लैक मार्कर लूंगी तो ब्लैक मार्कर तो बिल्कुल भी नहीं दिखेगा काव्या जी। सरपंच के चुनाव, देखो क्या होता है अपना सिलेबस, कभी भी ये मत सोचना कि आपका एग्जाम ना दो महीने बाद होगा, हमेशा सोच के करो कि चलो कि दस दिन या पंद्रह दिन बाद एग्जाम है तभी तैयारी होगी, क्योंकि जितने बार रिवीजन होगा भाई दस बुक को एक बार पढ़ो और एक बुक को या एक नोट्स को दस बार पढ़ो, बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होता है, है ना। तो बिल्कुल देखो यहाँ पे क्या होगा, तो अगर हम मैं बात करती हूँ F4 की, तो F4 का काम क्या हो जाता है, बिल्कुल, तो F4 का काम क्या होगा, तो इंटरनेट एक्सप्लोरर में एड्रेस बार को खोलने का। इंटरनेट, इसको हटाना पड़ेगा यहां से, ठीक है। तो क्या हो जाता है, इंटरनेट, इंटरनेट एक्सप्लोरर में, एक्सप्लोरर में, इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है, तो ये एक ब्राउजर है, पता है ना, जैसे गूगल क्रोम है ऐसे एक इंटरनेट एक्सप्लोरर भी ब्राउजर है। इसके अंदर आपके एड्रेस बार को खोल देता है। अभी एड्रेस बार कौन सी चीज़ है, तो एड्रेस बार का मतलब जिस भी साइट पे आप विजिट कर रहे हो, सपोज करो कि आप कोई आयोग का रिजल्ट देखना चाहते हो, भाई दिल्ली पुलिस का रिजल्ट आ गया या किसी भी एग्जाम का रिजल्ट आ गया, तो जब आप उस एग्जाम के रिजल्ट को इंटरनेट एक्सप्लोरर पर खोलोगे और जैसे ही आप F4 को दबाओगे तो क्या खुल जाएगा, फोर एड्रेस, है ना, फोर एड्रेस आपके लिए एक पता आया है। इस फोर को ऐसे फोर से याद रखना, ठीक है। तो आपके लिए पता आया है तो फोर एड्रेस से याद रखना। यहाँ पे वो पूरा एड्रेस दिखा देगा कि भाई एच टी टी पी, अगर दिल्ली पुलिस है तो दिल्ली पुलिस डॉट कॉम ये रिजल्ट है, ऐसे करके तो पूरा एड्रेस का पता दे देता है कौन, तो एफ फोर का काम होता है इंटरनेट एक्सप्लोरर में पूरा पता देना। क्लियर है? चलो जल्दी से देखते हैं। तो एफ फाइव की अगर बात की जाए F4 हो गया। तो यहाँ पे देखो अगर F5 की बात की जाती है तो F5 सबको ही पता है क्या होता है, तो रिफ्रेश का काम करता है। F5 का काम क्या होता है, तो F5 का काम होता है रिफ्रेश करने का। जब भी कंप्यूटर चलाओ ना तो ये नहीं कि तर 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 उस पर काम करना शुरू कर दिया, बेचारे को सांस तो लेने दो, उसके आइकन को व्यवस्थित तो होने दो जहाँ पे वो होता है, है ना। तो बिल्कुल क्या करना है, तो जब भी आप कंप्यूटर चलाते हो यहाँ पे जो छुटकू छुटकू से आइकन बने होते हैं इनको अपनी ही जगह पे व्यवस्थित करना। अगर ये आपने पहले रैम में, रैम में तो खैर चलते ही हैं, तो रैम की मेमोरी को साफ करके सब रोम में आ जाए, रीस्टार्ट हो, स्पीड अच्छी हो, तो उसके लिए ज़रूर आपको एफ फाइव करना ज़रूरी होता है, आपको रिफ्रेश करना ज़रूरी होता है। बिना रिफ्रेश के आप काम नहीं करवा सकते, करवा तो सकते हो फिर जल्दी फिर गर्म हो जाएगा, क्या फ़ायदा उसका, है ना। जैसे इंसान को रिफ्रेश होने के लिए चाय या दूध, मट्ठा या फिर दही या फिर कॉफ़ी की जरूरत होती है, ऐसे ही कंप्यूटर को रिफ्रेश की जरूरत होती है जो कि एफ फाइव से मिलता है। ठीक है, चलो तो नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट आ जाता है आपका एफ सिक्स। अब यहाँ पे बात करते हैं हम एफ सिक्स की, तो एफ सिक्स या फंक्शन सिक्स का काम क्या हो जाएगा? हाँ बिल्कुल, एफ फाइव का काम होता है रिफ्रेश करने का। यहाँ पे बात करते हैं किसकी, एफ सिक्स की, तो एफ सिक्स का काम क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे एफ सिक्स का काम होता है, यहाँ पे अगर बात की जाए, ठीक है, यहाँ पे बात की तो एफ सिक्स का काम हो जाता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में अगर एफ सिक्स को दो बार दबाया जाए तो वहां पे मेन्यू बार खुल जाता है। तो एफ सिक्स को दो बार दबाने से, दो बार प्रेस करने से, प्रेस करना मतलब दबाना, तो दो बार दबाने से माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में एम एस लिख देती हूँ, एम एस वर्ड में, एम एस वर्ड में मेन्यू बार खुल जाता है। मेन्यू बार मतलब कि आपको क्या करना है भाई, चीज़ों को सेव करना है या फिर एडिट करना है, रीनेम करना है, नाम बदलना है, तो सारे ऑप्शन खुल के आ जाते हैं। किसमें, याद रखना माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर। और कब, तो दो बार प्रेस करना पड़ेगा, किसको, तो एफ सिक्स को। ठीक है, तो फंक्शन सिक्स का काम एम एस वर्ड में होता है क्या, दो बार अगर आप दबाओगे तो मेन्यू बार खुलकर आ जाएगा अपने आप। ठीक है, अपने आप तो नहीं आएगा, दबाना तो खैर पड़ेगा ही। ठीक है, आगे देखते हैं आगे क्या हो जाएगा। बिल्कुल एफ सेवन की अगर बात की जाए, यहाँ पे अगर मैं बात करती हूँ एफ सेवन की, तो एफ सेवन का काम क्या हो जाता है, तो एफ सेवन का काम बिल्कुल सही बता रहे हो आप लोग, स्पेलिंग चेक करने का होता है। ठीक है, ये भी एम एस वर्ड के अंदर ही आ जाता है। ठीक है, क्या होता है, तो अगर आपने कोई गलत स्पेलिंग लिख दी और आपको पता चल गया अरे ये स्पेलिंग तो मैंने गलत लिख दी, तो आप स्पेलिंग चेक करवा सकते हो किसके द्वारा, एफ सेवन के द्वारा। सपोज मैं यहाँ पे लिख दूँ, ठीक है भाई, बहुत सारी स्पेलिंग है, विकीपीडिया है, एनसाइक्लोपीडिया है, बड़ी बड़ी एक्नॉलेजमेंट है, तो ऐसी स्पेलिंग में थोड़ी बहुत मिस्टेक हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैंने कुछ भी एक्नॉलेजमेंट की ये स्पेलिंग लिख दी, एक्नॉलेजमेंट, ये तो सही हो गई ना, एम एन टी लिख दो बस। अब मैंने गलत लिख दी तो यहाँ पे तो रेड अंडरलाइन आ जाएगी कि भाई आपकी स्पेलिंग तो गलत है, तो इसको कैसे ठीक करूँ भाई, मुझको तो ठीक ही नहीं आती स्पेलिंग, तो इसको ठीक कैसे किया जाए। तो यहाँ पे अगर मैं एफ सेवन दबा दूंगी तो यहाँ पे एक छोटा सा टैब खुल के आ जाएगा और यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट की सही स्पेलिंग लिखी होगी, उस पर क्लिक करो और इसको रिप्लेस करके वो सही स्पेलिंग आ जाएगी। एम ई एन टी होता है लास्ट में, तो वो स्पेलिंग करेक्ट कर देगा, ठीक है। तो स्पेलिंग को करेक्ट करने के लिए आप एफ सेवन का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। हाँ बिल्कुल, टी-, कीबोर्ड में कितने कुल बटन होते हैं, तो अगर मैं स्टैंडर्ड कीबोर्ड की बात करूं तो आपके 101 बटन होते हैं, ठीक है, 101 बटन होते हैं अगर स्टैंडर्ड कीबोर्ड की बात की जाए तो। एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड के अंदर 101 बटन या 101 की बोली जाती है। यहाँ पे याद हुआ F5 का मतलब रिफ्रेश, F6 का मतलब दो बार प्रेस करेंगे तो एम एस वर्ड में मेन्यू बार खुल जाएगा, F7 का मतलब एम एस वर्ड में स्पेलिंग चेक करने के लिए, ठीक है। चलो तो अब आती है बात हमारी F8 की, तो F8 की बात करते हैं, फिर आएगी F9, ठीक है। तो यहाँ पे F8 की बात करते हैं, बताओ F8 के अंदर क्या हो जाएगा, ठीक है। किताब खोल के नहीं बताना है ललित भारद्वाज जी, अच्छा ऐसा भी कर रहे हो आप लोग, हाँ ऐसा मत करो, ठीक है, ठीक है। F8 का बताना है, F8 का काम क्या हो जाता है, बिल्कुल आपको बताना है। अगर मैं F8 की बात करूं तो F8 में क्या काम हो जाएगा, तो F8 की बात होती है तो ये रिबूट करने के काम आता है। F8 आपका रिबूट करने के काम आता है। याद करने की अगर मैं ट्रिक आपको बताऊं तो क्या होती है, याद करने की ट्रिक होती है, ये 8 है, अगर मैं इस 8 को लेटा दूं, है ना, ये तो अभी खड़ा है, इसको अगर मैं लेटा दूं तो डबल ओ की तरह नहीं लग रहा, तो यहाँ पे भी तो डबल ओ है, ऐसे कर लो, नहीं तो देख लेना भाई जैसे आपको अच्छा लगे। तो रिबूट के काम आता है। अब रिबूट का मतलब क्या होता है, अगर आप अपने कंप्यूटर पे काम कर रहे हो, है ना, कंप्यूटर आपने एक बार ऑन कर लिया, वो तो हो गया बूट, बूटिंग हो गई। अब आपने क्या करा, कंप्यूटर चलाए जा रहे हो, कंप्यूटर चल रहा है, चलते हुए कंप्यूटर को दोबारा बंद करके ऑन करना चाहते हो तो वहां पे रिबूट हो जाएगा। भाई एक बार तो आपने चला लिया, दोबारा बंद करके चलाना है तो वो रिबूट हो जाएगा, उसी को बोलते हैं रिबूटिंग, ठीक है। तो F8 से क्या कर सकते हो आप, रिबूट कर सकते हो किसको, अपने सिस्टम को। बात करते हैं F9 की, तो F9 से क्या होगा, हाँ F8 से रिबूट होता है, बिल्कुल सही। यहाँ पे बात करते हैं क्या, ठीक है भाई, बिल्कुल क्लास सही लग रही है तो क्लास को लाइक भी कर दिया करो, है ना, बिल्कुल लाइक वाला ये वाला बटन होता है, है ना, क्लास को लाइक भी कर दिया करो। अब देखो यहाँ पे क्या दे रखा है आपको, क्वेश्चन, क्वेश्चन कह रही हूँ, फंक्शन 9 के अंदर। तो फंक्शन 9 के अंदर आपको बोला है क्या, वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में सिलेक्शन को हटाने के लिए अगर आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, अगर आपने एम एस वर्ड में चीजों को सेलेक्ट कर, कर रखा है, सेलेक्ट कैसे करते हैं ये मैंने आपको बताया था, ऑल्ट कंट्रोल प्लस ए से।
सेलेक्ट करते हैं कंट्रोल प्लस ए से। आपने कोई भी चीज़ सेलेक्ट कर रखी है, अगर आपको वो सेलेक्ट रिमूव करना है, हटाना है, तो सिलेक्शन को हटाने के लिए आप F9 को दबाओगे तो जितनी चीज़ें आपने सेलेक्ट कर रखी हैं वो सारी आपकी क्या हो जाएंगी, तो वो सारी आपकी हट जाएंगी। सारी चीज़ें क्या होंगी, सेलेक्ट वाली दोबारा से वैसी हो जाएंगी जैसे कि वो पहले थी। ठीक है, चलो तो नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट कौन सा आ जाता है आपका, तो बिल्कुल F9 के बाद हम पढ़ते हैं F10। F10 का क्या होगा, जल्दी से बताना है आपको। हाँ बिल्कुल, पढ़ाई डिस्टर्ब नहीं करनी भाई, पढ़ाई डिस्टर्ब कैसे हो जाएगी, डिस्टर्ब ही मत होने दो, है ना, पढ़ाई को डिस्टर्ब मत होने दो, लेकर बैठा करो जरूर, चाहे कोई भी त्योहार हो घर में। मैं ये नहीं बोलती त्योहार मनाना भूल जाओ, बिल्कुल भी फैमिली के साथ बैठना चाहिए। एक घंटा दो घंटा बैठो, हंसी मजाक करो, खाना साथ में ही खाया करो, अच्छा रहता है, ठीक है। लेकिन पढ़ाई के टाइम सिर्फ पढ़ाई करो, सारी चीज़ें बंद कर दो, ठीक है। चलो तो क्या हो जाएगा अगर बात की जाए, बात की जाए फंक्शन नाइन, फंक्शन टेन की, तो F10 का काम क्या हो जाता है, तो आप फंक्शन टेन शिफ्ट के साथ काम करता है। यहाँ पे आपको शिफ्ट प्लस F10 दबाना पड़ेगा। तो शिफ्ट प्लस F10 अगर आप दबाओगे तो क्या होगा, बिल्कुल शिफ्ट प्लस F10 से डेस्कटॉप पे राइट क्लिक हो जाता है। तो जो डेस्कटॉप होता है, डेस्कटॉप मतलब जो पहली स्क्रीन खुल के आती है कंप्यूटर की, कंप्यूटर को ऑन करते ही जो पहली स्क्रीन खुल के आती है उसको डेस्कटॉप बोलते हैं। तो डेस्कटॉप पर राइट क्लिक हो जाता है, डेस्कटॉप पर राइट क्लिक हो जाता है। और राइट क्लिक का मतलब क्या होता है, कभी करके देखना, जब आप कंप्यूटर पे ना राइट क्लिक करते हो माउस से, भाई माउस ही तो होता है, उसको हिलाते हो तो कर्सर से राइट क्लिक करते हो, तो वहां पे एक बॉक्स खुल के आता है, टैब छोटा सा लिखा होता है, रिफ्रेश करना है, फोल्डर बनाना है, क्या क्या करना है। तो वही चीज आप माउस से ना कर कर फंक्शन टेन शिफ्ट के साथ दबाकर भी कर सकते हो। तो फंक्शन टेन को आप शिफ्ट के साथ जोड़कर करोगे तो आपका क्या होगा, डेस्कटॉप पे राइट क्लिक हो जाएगी। क्लियर है? चलो तो नेक्स्ट देखते हैं आगे क्या होगा। ठीक है, आगे देखो, आगे बात करते हैं हम किसकी, तो आगे आएगा आपका दो ही रह गए फंक्शन की, एक तो रह गया F11 और एक रह गया आपका F12। ठीक है, F11 की अगर बात की जाए तो इस फंक्शन की का काम क्या हो जाएगा, तो F11 में क्या होता है, बिल्कुल अगर आप इंटरनेट एक्सप्लोरर पे काम कर रहे हो तो वो पूरी की पूरी स्क्रीन फुल कर देता है। ठीक है, बात हो रही है कौन से ब्राउजर की, तो इंटरनेट एक्सप्लोरर की बात हो रही है। इंटरनेट एक्सप्लोरर पे अगर आप काम कर रहे हो, ठीक है, इंटरनेट एक्सप्लोरर पे अगर आप काम कर रहे हो तो वो काम आपको फुल स्क्रीन में दिखा दिया जाएगा। किसके द्वारा, F11 के द्वारा। फुल स्क्रीन का मतलब भाई आपने अगर टैब खोला तो छोटी सी स्क्रीन में दिखाई दे रहा है, आप चाह रहे हो कि वो चीज़ पूरे बड़ी स्क्रीन पे दिखाई दे, तो आप F11 की मदद ले सकते हो, वहां से आपको चीज़ें फुल स्क्रीन पर दिखाई देंगी। हो सकता है ऑप्शन में ना इंटरनेट एक्सप्लोरर ना दे, फुल स्क्रीन दे दे, तो भी आंसर फुल स्क्रीन ही होगा। क्लियर है?
चलो आगे देखते हैं, बिल्कुल नेक्स्ट बच गया है आपका लास्ट क्या है, तो F12 की अगर बात की जाए तो F12 का काम क्या हो जाता है, तो ये फाइल सेव करने के काम आता है। F12 से आप फाइल को सेव कर सकते हो, ठीक है। क्या कर सकते हो, तो आप फाइल को सेव करने के लिए F12 की मदद लोगे। कैसे, अगर आपने कोई भी फाइल बना रखी है, अगर मैं बात करूँ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर, मैं आप लोगों के लिए क्या बना रही थी, तो एक पीडीएफ बना रही थी। क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ ही तो बनती है, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फाइल। पोर्टेबल मतलब इस जगह उस जगह आराम से चली जाएगी, तो पीडीएफ की फुल फॉर्म हो जाती है पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फाइल। तो अगर मैं पीडीएफ बना रही हूँ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे और मैं चाहती हूँ उसको सेव करना, भाई मैं तो नहीं चाहती कि मैं कंट्रोल प्लस एस दबाऊँ, मैं तो नहीं चाहती कि मैं माउस को दबाऊँ, तो मैं क्या करूँगी, डायरेक्ट F12 दबा दूंगी, वहाँ से भी मेरी फाइल सेव हो जाएगी। बस लिखा हुआ आएगा किस नाम से करनी है, तो नाम डाल दो exampur, बस सेव कर दो, बिल्कुल आपकी फाइल क्या हो जाएगी, exampur के नाम से सेव हो जाएगी। चाहे तो कोई भी नाम डाल सकते हो, मैंने एग्जाम्पल के लिए बोला, ठीक है। चलो क्लियर है, यहाँ पे सारी चीजें याद रखना आप F1 से लेके, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखना बिल्कुल F1 से लेके F12 तक क्या काम होता है। और अभी बिल्कुल अभी टेस्ट ले रही हूँ, बच्चे जितने हैं बिल्कुल भी गायब नहीं होना, यहाँ पे टेस्ट लिया जाएगा आपका कि क्या चीजें आपने समझी, क्विक रिवीजन। ये समझ में आ गया F1 से लेके F12 तक। अब जो भी नोट्स है जहां पे भी आपने चीजों को बनाया है, ठीक है, जो है, चलो तो इसका टेस्ट लेंगे हम कल, इसका टेस्ट लेंगे हम कल। तब तक के लिए क्लास को एंड करते हैं, इसका टेस्ट कर लिया जाएगा। क्लास को एंड करते हैं, मिलते हैं कल क्लास को कंटिन्यू करते हुए बिल्कुल ठीक ढाई बजे। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रखिए, सामने वाले को भी खुश रहने दीजिए। बिल्कुल, जय हिंद, जय भारत।